मॉर्निंग बच्चों, आज हम हिंदी साहित्य में आपका पाठ नौ स्वतंत्रता की ओर पढ़ेंगे, है ना? तो इसमें एक बच्चे की कहानी है जो गांधी जी के आश्रम में रहता था, है ना? अब हम पाठ को आरंभ करते हैं। धनी को पता था कि आश्रम में कोई बड़ी योजना बन रही है, पर उसे कोई कुछ न बताता। वे सब समझते हैं कि मैं नौ साल का हूँ, इसलिए मैं बुद्ध हूँ, पर मैं बुद्धू नहीं हूँ। धनी मन ही मन बड़बड़ाया, है ना। ये छोटा बच्चा था तो उसने कहा कि आश्रम में कोई योजना, गांधी जी के आश्रम में कोई योजना बन रही थी, लोग आते होंगे वहाँ पे, है ना, लेकिन उससे कोई कुछ बा, उस बारे में कुछ भी नहीं बताता था। और उसने कहा कि मैं समझता हूँ, है ना, और मैं नौ साल का हूँ तो उन्हें लगता है कि मैं छोटा हूँ और मैं इसलिए मैं बुद्ध हूँ, पर मैं उसने कहा कि मैं बुद्धू नहीं हूँ, है ना, मैं मूर्ख नहीं हूँ, बल्कि मैं क्या हूँ, धनी मन मन में बड़बड़ा रहा था, है ना। और लेकिन इसलिए सब सोचते कि मैं छोटा हूँ इसलिए मुझे कोई बात बताते नहीं है वो लोग क्या योजना चल रही है, है ना। धनी और उसके माता पिता बड़ी खास जगह में रहते थे, है ना, अहमदाबाद के पास महात्मा गांधी के साबरमती आश्रम में, जहाँ पूरे भारत के लोग रहने आते थे। कहाँ रहते थे धनी और उसके मम्मी पापा? अहमदाबाद के पास, जहाँ पर महात्मा गांधी जी का साबरमती आश्रम था, वहाँ पर रहते थे, जहाँ पूरे भारत से लोग रहने के लिए आते थे। गांधी जी की तरह वे सब भी भारत की स्वतंत्रता के लिए लड़ रहे थे। जब वे आश्रम में ठहरते तो चरखों पर खादी की खादी का सूत काटते, भजन गाते और गांधी जी की बातें सुनते। तो उन्होंने कहा कि वहाँ पे भारत के हर कोने से कहाँ पर आते थे लोग, गांधी जी के आश्रम में रहने के लिए आते थे, है ना, क्योंकि वो गांधी जी के साथ क्या कर रहे थे, अपने देश को आज़ाद करने की जो लड़ाई लड़ रहे थे सबके सब, तो वो गांधी जी से उनके बारे में मशवरा करने के लिए आते थे, है ना। तो वह सब कहाँ ठहरते थे, गांधी जी के आश्रम में ही ठहरते थे। और वो क्या करते थे, चरखों पर खादी का सूत काटते थे, है ना। जो चरखे होते तो उसमें खादी का सूत बनाते थे और भजन भी गाते थे और सब गांधी जी की बातें भी सुनते थे, है ना। आपको पता है कौन सा भजन गाते थे? रघुपति राघव राजा राम। गांधी जी को ये भजन बहुत ज़्यादा पसंद था। साबरमती में सबको कोई ना कोई काम करना होता था। मतलब आप आश्रम में रह रहे हो तो आश्रम में आपको कोई, आप फालतू नहीं रह सकते, फ्री का खाना नहीं खा सकते थे, है ना। तो आपको वहाँ कोई ना कोई काम जरूर करना पड़ता था। कौन सा काम करने पड़ते थे? खाना पकाना, या तो आप खाना पकाओ, बर्तन धोना या बर्तन धो, कपड़े धोना, कुएं से पानी लाना, गाय और बकरियों का दूध दुहाना और सब्जी उगाना। इनमें से आप कोई भी काम एक आप काम कर सकते थे। धनी का काम था बिन्नी की देखभाल करना। बिन्नी आश्रम की एक बकरी थी, है ना, और उसको भी काम दिया था, भले ही वो छोटा बच्चा था लेकिन उसको भी एक काम दिया था। क्या? एक बकरी उसको दी गई थी जिसका नाम बिन्नी था, उसकी देखभाल करने का काम किसे क्या दिया गया था? धनी को दिया गया था, है ना। धनी को अपना काम पसंद था और धनी को वो काम करना अच्छा लगता था, बिन्नी की देखभाल करना, क्योंकि बिन्नी उसकी सबसे अच्छी दोस्त थी। और उसे इसलिए पसंद था क्योंकि वहाँ पे आश्रम में सबसे अच्छी दोस्त कौन थी उसकी? वो बकरी जो थी जिसका नाम बिन्नी था, वो उसकी सबसे अच्छी दोस्त थी।
धनी को उससे बातें करना अच्छा लगता था और धनी जो था उसी से अपने मन की बातें करता था। उस दिन सुबह धनी बिन्नी को हरी घास खिलाकर उसके बर्तन में पानी डालते हुए तो एक दिन क्या करा, धनी ने क्या करा, बिन्नी को हरी घास दी और उसके बर्तन में पानी डालते हुए बोला, कोई बात ज़रूर है बिन्नी, वे सब गांधी जी के कमरे में बैठकर बातें करते हैं, कोई योजना बनाई जा रही है, मैं सब समझता हूँ। तो उसने बिन्नी से बातें करता था वो, मैंने आपको बताया था ना, तो उसने कहा कि मुझे लगता है कि कोई ना कोई बात तो ज़रूर है, सब गांधी जी के कमरे में बैठकर कोई योजना बनाते रहते हैं और मुझे सब समझ में आता है, लेकिन कोई मुझे इस बारे में नहीं बताता है। बिन्नी ने घास चबाते हुए सिर हिलाया, जैसे कि वह धनी की बात समझ रही हो, और बकरी ने घास खाते हुए क्या करा, अपना सिर हिलाया, जैसे कि धनी उससे बातें कर रहा था और वो उसकी बातों को समझ रही थी। धनी को भूख लगी, कूदती फांती बिन्नी को लेकर वह रसोई घर की तरफ चला, है ना। तो उसने कहा धनी को भूख लगी तो अपनी बकरी को लेकर वो कहाँ चला, रसोई घर की तरफ चला आया, है ना। उसकी माँ चूल्हा फूक रही थी और कमरे में धुआँ भर रहा था। तो उसकी मम्मी क्या कर रही थी, रसोई में चला और तो उसकी मम्मी चूल्हा, पहले ज़माने में तो गैस वगैरह कुछ नहीं होता था, चूल्हे पे ही खाना बनता था। तो उसकी मम्मी चूल्हे में फूंक मार रही थी, लेकिन वो आग नहीं जल रही होगी और उससे क्या था, पूरा रसोई के कमरा जो कमरा था उसमें धुआँ ही धुआँ भर रखा था। अम्मा, क्या गांधी जी कहीं जा रहे हैं, उसने पूछा। धनी ने अपनी मम्मी से पूछा कि आपको पता है गांधी जी कहीं जा रहे हैं, है ना। खांसते हुए माँ बोली, वे सब यात्रा पर जा रहे हैं, है ना। उसकी मम्मी को, क्योंकि वहाँ पे धुआँ हो रहा था तो उसकी मम्मी को खांसी हो गई, तो उन्होंने खांसते हुए बोला कि वे सब कहाँ जा रहे हैं, यात्रा पर जा रहे हैं। यात्रा कहाँ जा रहे हैं, धनी ने सवाल किया। फिर उसने जैसे उसकी मम्मी ने बोला कि यात्रा पर जा रहे हैं, तो उसने कहा कहाँ जा रहे हैं, तो उसने सवाल किया समुद्र के पास कहीं। तो उसकी मम्मी ने कहा शायद अपने वो काम में लगी थी, तो उन्होंने कहा कि समुद्र के पास कहीं जा रहे हैं, मुझे नहीं मालूम इतना ना, अब सवाल पूछना बंद करो। उसने कहा कि मेरे से ज़्यादा सवाल मत पूछो और जाओ यहाँ से धनी। अम्मा जरा गुस्से से बोली, है ना। उसकी मम्मी को क्योंकि आग तो जल ही रही थी, और तो उसकी मम्मी ने गुस्से से उसे बोला कि यहाँ से जाओ, है ना, क्यों जाओ, पहले मुझे खाना पकाने दो। उसकी मम्मी ने कहा कि पहले मुझे खाना बनाने दो और तुम यहाँ पे मेरे से सवाल पूछ रहे हो, पहले ही आग नहीं जली, धुआं ही धुआं हो रहा था। तो उन्होंने कहा कि तुम यहाँ से चले जाओ। धनी सब्जी की कैरियों की तरफ निकल गया, जहाँ बूढ़ा बिंदा आलू खोद रहा था। फिर वो वहाँ से कहाँ गया, रसोई घर से निकल कर कहाँ गया, सब्जी की कैरियाँ थी जहाँ पर, वहाँ पे गया। तो वहाँ पे कौन था, एक बूढ़ा बिंदा था, वो व्यक्ति रहा होगा बूढ़ा बिंदा, है ना। तो उसने कहा कि वो क्या कर रहा था, आलू खोद रहा था, वहाँ पे से आलू निकाल रहा था कैरियों में से। बिंदा चाचा, धनी उसके पास बैठ गया। तो उसने उसके पास बैठकर बोला, कि किसके पास बैठा, बिंदा चाचा के पास बैठा, है ना। आप भी यात्रा पर जा रहे हैं? तो उन्होंने उनसे भी प्रश्न किया धनी ने कि आप भी यात्रा पर जा रहे हैं क्या?
ना। बिंदा ने सिर हिलाकर मना किया। तो उसने उसके, उसका उत्तर मुँह से ने देखे, केवल गर्दन हिलाया कि नहीं, मैं नहीं जा रहा हूँ। उसके कुछ बोलने से पहले धनी ने उतावले होकर पूछा, कौन जा रहा है, कहाँ जा रहे हैं, क्या हो रहा है? और उसने जैसे इससे पहले कि बिंदा कोई और उसको उत्तर देता तो उससे पहले ही धनी ने उतावले होकर, उत्सुक होकर उनसे पूछा कि कौन जा रहा है, कहाँ जा रहा है, क्या हो रहा है। तो इतने सारे प्रश्न उसने एक साथ पूछ डाले। बिंदा ने खोदना रोक दिया और कहा, तुम्हारे सब सवालों के जवाब दूंगा, पर पहले इस बकरी को बांधो, मेरा सारा पालक चबा रही है। फिर जो बिंदा चाचा थे उन्होंने आलू निकालना बंद कर दिया और कहा कि तुम्हारे सब सवालों के मैं जवाब दूंगा, पहले इससे पहले क्या करो, आप जाकर बकरी को बांध दो, क्योंकि उसने जो क्यारी में पालक बोई होगी तो वो बकरी उनको चबा रही थी। धनी बिन्नी को खींचकर ले गया और पास के नींबू के पेड़ में बांध दिया। फिर उसने उसको बकरी को लेके गया और कहाँ बांधा, नींबू के पेड़ पे बांध दिया। फिर बिंदा ने उसे यात्रा के बारे में बताया। फिर जो बूढ़ा चाचा था बिंदा, फिर उसने उनको यात्रा के बारे में बताया। गांधी जी और उनके कुछ साथी गुजरात में पैदल चलते हुए दांडी नामक नाम की जगह पर समुद्र के पास पहुंचेंगे। तो उन्होंने बताया कि गांधी जी यात्रा में कहाँ जा रहे थे, उनके कुछ साथी गुजरात में पैदल चलते हुए कहाँ जाएंगे, दांडी नामक जगह पर जाएंगे जो कि समुद्र के पास है, और वहाँ पर समुद्र में पहुँचेंगे। गांवों और शहरों से होते हुए पूरा महीना चलेंगे। उन्होंने कहा कि वो पूरा गांव और उनसे होते हुए, पूरा छोटे छोटे गांव और शहरों से होते हुए पूरे एक महीने में कहाँ पहुँचेंगे, वो दांडी पहुंचकर वे नमक बनाएंगे। और वहाँ पर पहुंचकर क्या बनाएंगे, वो नमक बनाएंगे। नमक धनी चौंक कर उठ बैठा। उसने कहा नमक, वो एकदम से उठा, नमक क्यों बनाएंगे, है ना। तो उसने फिर प्रश्न किया कि नमक क्यों बनाएंगे, वह तो किसी भी दुकान से खरीदा जा सकता है। तो उसने बोला कि हम तो उस नमक को हम किसी भी दुकान से खरीद सकते हैं, है ना। तो हाँ मुझे मालूम है, बिंदा हंसा, पर महात्मा जी की एक योजना है, यह तो तुम्हें पता ही है कि वह किसी बात के विरोध में ही यात्रा करते हैं या जुलूस निकालते हैं। तो उसने कहा हाँ मुझे मालूम है कि हम नमक किसी भी दुकान से खरीद सकते हैं, है ना। लेकिन उसने कहा कि गांधी जी की जो योजना है, है ना, तुम्हें तो पता ही है, है ना, कि वो किसी भी बात का विरोध, मतलब किसी भी बात के खिलाफ नहीं जाते, है ना। कोई ना कोई बात होती है तभी वो यात्रा करते हैं, है ना, और तभी वो जुलूस निकालते हैं। जब वो किसी के विरोध होते हैं, किसी के खिलाफ होते हैं, तभी वो यात्रा और जुलूस निकालते हैं, है ना। हाँ बिल्कुल सही है, मैं जानता हूँ, वे ब्रिटिश सरकार के खिलाफ सत्याग्रह के जुलूस निकालते हैं, है ना। उसने कहा हाँ मुझे मालूम है कि वे अंग्रेज़ों के खिलाफ, जो ब्रिटिश सरकार है उसके खिलाफ सत्याग्रह के जुलूस निकालते हैं। सत्याग्रह मीन्स बिना लड़ाई विड़ाई के जो होते हैं, है ना, शांतिपूर्वक जुलूस निकालते हैं।
स्वतंत्र, सॉरी, जिस जिससे कि उनके खिलाफ लड़ सके। उसने कहा कि हम जिससे कि उनके खिलाफ, अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ सके और भारत स्वतंत्र हो जाए और क्या हो जाए, भारत को आज़ादी मिल जाए। पर नमक को लेकर विरोध क्यों कर रहे हैं? उसने कहा, वो चीज़ तो मुझे पता है कि अपने देश को हम आज़ादी दिलाना चाहते हैं, लेकिन नमक के लिए क्यों विरोध कर रहे हैं, उसके खिलाफ क्यों जा रहे हैं? या तो समझदारी वाली बात नहीं है। उसने कहा, नमक के लिए लड़ना कोई ऐसी बात है है ना, ये तो कोई समझदारी वाली बात नहीं है। बिल्कुल। धनी, क्या तुम्हें पता है कि हमें नमक पर कर देना पड़ता है? तो उसने कहा, धनी, क्या तुम्हें पता है कि हमें नमक पर भी कर देना पड़ता है? अच्छा, धनी हैरान रह गया जब उन्होंने बिंदा चाचा ने उसे बताया कि हमें उनको अपने नमक के लिए भी क्या देना पड़ता है, टैक्स देना पड़ता है, कर देना पड़ता है, है ना। तो तो उसने कहा कि अच्छा, धनी को हैरान हो गया। उसने कहा, नमक के नमक की ज़रूरत तो सभी को है, इसका मतलब है कि हर भारतवासी गरीब से गरीब भी यह कर देता है। तो उसने कहा, उसे बड़ा आश्चर्य हुआ कि नमक तो सभी की ज़रूरत है, है ना, सब नमक तो सभी खाते हैं, तो इसका मतलब है कि भारत में जितने भी भारतवासी हैं, गरीब से गरीब लोगों को भी ये कर देना पड़ता होगा। बिंदा चाचा ने आगे समझाया, है ना। लेकिन यह तो सरासर अन्याय है। धनी की आँखों में गुस्सा था, है ना। जब उन्होंने समझाया कि हमें ये नमक के लिए सबको कर देना पड़ता है, टैक्स देना पड़ता है, तो उसको क्या हो गया, बहुत ज़्यादा गुस्सा आ गया उसको, किसको, धनी को, है ना। उसने कहा ये तो अन्याय है, है ना। हाँ, यह अन्याय है। इतना ही नहीं, भारतीय लोगों को नमक बनाने की मनाही है। उसने कहा कि ये अन्याय तो है, तभी तो गांधी जी क्या निकाल रहे हैं, उसके दांडी जाकर नमक बना रहे हैं और जुलूस निकाल रहे हैं। उसने कहा ये अन्याय तो है। इतना भी नहीं, इतना ही नहीं, उन्होंने उसको फिर बताया बिंदा चाचा ने धनी को कि हम जो भारत के लोग हैं, हमें नमक बनाने की मनाही है। उन्होंने कहा कि आप लोग नमक नहीं बना सकते हो, केवल हम ही लोग बनाएंगे। कौन? अंग्रेज लोगों ने कहा होगा कि भारतीय लोग नहीं बनाएंगे, केवल अंग्रेज ही नमक बनाएंगे। महात्मा जी ने ब्रिटिश सरकार को कर हटाने को कहा, पर उन्होंने यह बात ठुकरा दी। तो गांधी जी ने पहले बोला हुआ कि आप नमक पर से कर हटा दें, तो उन लोगों ने, जो सरकार थी वहाँ की ब्रिटिश सरकार, उन्होंने इस बात को ठुकरा दिया। उन्होंने कहा नहीं, हम कर नहीं माफ़ करेंगे, आपको कर तो देना ही पड़ेगा नमक पर। इसलिए उन्होंने निश्चय किया है कि वे दांडी चलकर जाएंगे और समुद्र के पानी से नमक बनाएंगे। तो इसलिए उन्होंने क्या करा, इसलिए निश्चय किया कि उन्होंने कहा कि हम दांडी जाएंगे और वहाँ समुद्र के किनारे जाकर समुद्र के पानी से क्या बनाएंगे, नमक बनाएंगे। एक महीने तक पैदल चलेंगे। फिर उसको धनी सोचकर परेशान हो रहा था। तो उसको क्या हो गया, धनी को चिंता हो गई कि गांधी जी को एक महीने तक पैदल चलेंगे, गांधी जी तो थक जाएंगे, है ना, वे दांडी बस या ट्रेन से क्यों नहीं जा सकते। तो उसको चिंता हो गई कि गांधी जी तो भाई इतना पैदल चलेंगे एक महीने तक लगातार, तो वो थक नहीं जाएंगे। तो उसने कहा कि गांधी जी बस या ट्रेन से नहीं जा सकते क्या, है ना, पैदल जाना ज़रूरी है क्या उन्हें, क्योंकि यदि वे इस लंबी यात्रा पर दांडी तक पैदल जाएंगे तो यह खबर फैलेगी, है ना। तो उसने क्या बताया कि, तो उसने बिंदा चाचा ने उसको समझाया कि यदि वे लंबी यात्रा पर दांडी तक पैदल जाएंगे तो यह खबर सारी जगह फैल जाएगी।
अखबारों में फ़ोटो छपेगी, रेडियो पर रिपोर्ट जाएगी और पूरी दुनिया के लोग यह जान जाएँगे कि हम अपनी स्वतंत्रता के लिए लड़ रहे हैं और ब्रिटिश सरकार के लिए यह बड़ी शर्म की बात होगी। तो उन्होंने कहा कि जब गांधी जी पैदल जाएँगे तो लोगों को दिखेगा एक महीने तक गांधी जी पैदल जा रहे हैं, पूरे भारतवासी उनके साथ चलेंगे। तो ये छपे कहाँ छपेंगे? अखबारों पे, रेडियो पे सारी रिपोर्ट आएगी, है ना, सारी खबर आ जाएँगी और तो पूरी दुनिया के जो लोग हैं वो जान जाएँगे कि वो जो ब्रिटिश सरकार है हमारे भारतीयों पर कितना अत्याचार कर रही है, है ना, और हम लोग अपनी स्वतंत्रता को, अपने देश को आज़ाद करने के लिए लड़ रहे हैं और ब्रिटिश सरकार के लिए ये बड़ी शर्म की बात होगी। जब सारी जगह खबरें फैल जाएँगी तो उनके लिए क्या होगा, ये बड़ी शर्म की बात होगी। और देशों में लोग बातें बनाएँगे कि वो सरकार उनके उनके ही देश में जाकर उनको गुलाम बनाकर उनकी चीज़ मतलब उनकी चीज़ों पर कर लगाकर उन्हें ही लूट रही है, तो उनके लिए कितनी शर्म की बात होगी, है ना। अब आपका अगला जो ये है पार्ट, बाकी पार्ट में आपको नेक्स्ट वीडियो में पढ़ाऊँगी, ठीक है। धन्यवाद।